Back to the channel banking Sarthi. So guys, आज हम डिस्कस करने वाले हैं सेकेंड दिसंबर का the vocab show, जिसमें हम कवर करेंगे आज की बहुत ही इंपॉर्टेंट वोकेबलरीज। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला वर्ड है मेलेडी। मेलेडी क्या होता है? ये एक नाउन है जिसका मतलब होता है अ डिजीज और एलमेंट, यानी कोई भी बीमारी या कोई भी डिजीज उसे हम कहते हैं मेलेडी। ठीक है, सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? इलनेस या सिकनेस। एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे? वेलनेस या हेल्थ। याद करने की ट्रिक देखिए, मलेरिया एक मेलेडी है, यानी मलेरिया एक डिजीज है। सिंपल सी ट्रिक है और सिंपल सा वर्ड याद हो जाएगा आपको। अब देखते हैं example. Malaria is a kind of serious malady. यहाँ हमने देख लिया कि इस वर्ड को हम सेंटेंस में किस तरह से यूज़ करेंगे। ठीक है, तो सेम ट्रिक में भी मैंने लगभग उसी सेंस में बना लिया और एग्जाम्पल भी। मूव करेंगे नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है हमारा अनसीमली। अनसीमली क्या होता है? ये एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है नॉट प्रॉपर और अप्रोप्रिएट बिहेवियर और एक्शन, यानी कि कोई भी बिहेवियर या कोई भी एक्शन है वो प्रॉपर ना होना या अप्रोप्रिएट नहीं होना। ठीक है, उसे हम कहते हैं अनसीमली। सिनोनिम्स देखेंगे, इनडेकोरस एंड क्या हो जाएगा? अनबिफिटिंग। इनडेकोरस, अनबिफिटिंग। ठीक है, एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे? सीमली या डेकोरस। याद करने की ट्रिक देखिए, सीमा का बिहेवियर अनसीमली है, यानी सीमा का बिहेवियर क्या है? अप्रोप्रिएट नहीं है, अनसीमली है। सीमा का बिहेवियर कैसा है? अनसीमली, यानी कि बिल्कुल भी अप्रोप्रिएट बिहेवियर नहीं है उसका। चलिए मूव, अब देखेंगे एग्जाम्पल को। Her behaviour at the party last was unseemly. यहाँ पे नाइट छूट गया, लास्ट नाइट। उसका जो बिहेवियर कल रात की पार्टी में था वो कैसा था? अनसीमली था, यानी कि अप्रोप्रिएट बिहेवियर उसका नहीं था। यहाँ पे हमने देखा कि इस वर्ड को हम सेंटेंस में किस तरह से यूज़ करेंगे। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड है हमारा टसल। टसल क्या होता है? ये एक नाउन है जिसका मतलब होता है to fight with another person using arms and body, यानी किसी दूसरे इंसान से लड़ाई करना, किस चीज़ का यूज़ करके? कोई आर्म्स या वेपन्स का नहीं, मतलब कोई हथियार का यूज़ करके नहीं, बल्कि कैसे? बॉडी के पार्ट्स का यूज़ करके, यानी हिंदी में हम जिसे कह सकते हैं हाथापाई करना, है ना। सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? स्कफल या ब्राउल। एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे? एग्रीमेंट या हार्मनी। याद करने की ट्रिक देखिए, फसल के बंटवारे में टसल हो गई, यानी फसल के बंटवारे कर बंटवारा करते टाइम क्या हो गया? हाथापाई हो गई, लोगों में झगड़ा हो गया। ठीक है, तो फसल के बंटवारे में टसल हो गई, यानी फाइट हो गई, हाथापाई हो गई। एग्जाम्पल देखेंगे, इस वर्ड को सेंटेंस में कैसे यूज़ करना है? The kids tussled with each other, जो बच्चे थे वो आपस में टसल करने लगे। ठीक है, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड हमारा डाइट्राइब। डाइट्राइब क्या होता है? ये एक नाउन है जिसका मतलब होता है a forceful and bitter verbal attack against someone और समथिंग, यानी कि एक बहुत ही कठोर बीटर यानी कड़वा सा वर्बल अटैक। वर्बल अटैक किसे कहते हैं हम? जो हम बोलते हैं किसी को, अगर हमारे शब्दों में कड़वाहट है, हम किसी के खिलाफ कुछ बोल रहे हैं, हमारे शब्दों में कड़वाहट है, तो उसे हम कहते हैं डाइट्राइब। ठीक है, किसी को बड़ा भला बुरा बोलना, है ना। सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? डी न्यू डिनंसिएशन एंड ट्राइड। एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? कॉम्प्लीमेंट या अक्लेम। ये होती है तारीफ करना, एंटोनिम्स में जो दिए गए हैं वर्ड्स, और इनका क्या होता है मतलब किसी के अगेंस्ट गलत बोलना। याद करने की ट्रिक देखिए, दादी ने ब्राइब लेने वाले पर्सन को डाइट्राइब किया। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रिक है, आप देख सकते हो कि दादी ने ब्राइब लेने वाले पर्सन को डाइट्राइब किया। जो पर्सन ब्राइब ले रहा था, ब्राइब यानी क्या होता है? घूस, है ना। तो जो पर्सन ब्राइब ले रहा था, घूस ले रहा था, दादी ने उसे क्या किया? डाइट्राइब किया, यानी उसे बहुत भरा भरा बुला सुनाया, है ना, बहुत उसकी निंदा की। एग्जाम्पल देखेंगे, he launched a bitter diatribe against the younger generation. यहाँ पे हमने देखा कि इस वर्ड को सेंटेंस में किस तरह से हम यूज़ करेंगे। ठीक है, मूव करते हैं नेक्स्ट वर्ड पे। नेक्स्ट वर्ड हमारा कैलियस। कैलियस क्या होता है? ये एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है विदाउट सिंपैथी और feeling for each for other people, यानी कि हमें बिल्कुल भी संतावना नहीं है, बिल्कुल भी सिंपैथी नहीं है दूसरे पर्सन के लिए, उनके लिए बिल्कुल भी कोई फीलिंग नहीं है, उसे हम कहते हैं कैलियस। ठीक है, हिंदी में कहेंगे कठोर होना। सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? हर्टलेस या अनफीलिंग। एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? काइंड या कंपैशनेट। याद करने की ट्रिक देखिए, मैंने जब फ्रेंड्स को हेल्प के लिए कॉल किया तो उनका रिस्पॉन्स कैलियस था, यानी जब मैंने फ्रेंड्स को हेल्प किया तो मेरे फ्रेंड्स का रिस्पॉन्स कैसा था? कैलियस था, यानी बिल्कुल भी उनमें मेरे प्रति क्या थी? सिंपैथी नहीं थी, बिल्कुल भी फीलिंग नहीं थी मेरे प्रति, वो उनका बिहेवियर बहुत ही कठोर था। तो इस ट्रिक से आप ये वर्ड या, वर्ड याद रख सकते हो। चलिए लास्ट वर्ड ये कैलियस है, इसका एग्जाम्पल आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। So this is your homework, I hope you all will do it and उम्मीद है आप सबको सेशन अच्छा लग रहा होगा, सारी की सारी ट्रिक अच्छी लग रही होंगी और सारे वर्ड्स आपको पसंद आ रहे होंगे। चलिए, this is for today, thank you and have a nice day.